आज का प्रश्न है, सफल साक्षात्कार के लिए क्या जरूरी है? साक्षात्कार मतलब होता है इंटरव्यू। इंटरव्यू के लिए आपको क्या जरूरी है, इसमें आपको किस मुख्य बिंदु पर अधिक ध्यान देना है, उसके बारे में पूरी विस्तार से जानेंगे। साक्षात्कार इंटरव्यू को आप कैसे सक्सेस करें उसके बारे में यह प्रश्न आपको 12 क्लास हिंदी कोर 2020 में पूछा गया क्वेश्चन है। तो यह क्वेश्चन आपको इस साल भी पूछ सकता है। तो उत्तर है, साक्षात्कार आजकल व्यक्तित्व परीक्षण के रूप में जाना जाता है। किसी भी व्यक्तित्व का परीक्षण करने के लिए साक्षात्कार लिया जाता है, किसी भी व्यक्ति का अपने व्यक्तित्व के परीक्षण के लिए, जिसका कारण यह है कि यह ज्ञान का परीक्षण नहीं, आपूर्ति या उम्मीदवार अभ्यर्थी के समग्र व्यक्तित्व का परीक्षण है। साक्षात्कार मात्र मनोवैज्ञानिक परीक्षण न होकर उससे ऊपरी स्तर का होता है, जो केवल अध्ययन सामग्री आधारित नहीं होता है। इसमें कोई संदेह नहीं है कि ज्ञान, अच्छा संचार कौशल के साथ आत्मविश्वास आपको एक मजबूत आधार प्रदान करता है। हालांकि यह ध्यान में रखा जाना चाहिए कि लगभग सभी उम्मीदवार अभ्यर्थी व्यक्तित्व परीक्षण के शुरुआती समय कम से कम ज्ञान की क्षेत्र में लगभग बराबर होते हैं। या स्मरण रहे कि किसी भी यह उम्मीदवार नहीं की जाती है कि वह सब कुछ जानता हो। कोई भी उम्मीदवार सब कुछ नहीं जानता है, क्योंकि साक्षात्कार लेने वाला अपने व्यक्तित्व के बारे में पूछेगा और एक दो बाहरी जगत के बारे में भी पूछेगा। अतः अगर आपको किसी विशेष प्रश्न का उत्तर नहीं पता तो या कहने में संकोच न करें कि मुझे पता नहीं है सर या मैम। हालांकि यह ध्यान रखें कि मुझे पता नहीं है सर या मैम को भी आत्मविश्वास के साथ उचित मात्रा में उत्सव के साथ कहा जाना चाहिए तथा सर को आप उठा के कहें। साक्षात्कार के समय ध्यान देने वाली बातें या मुख्य बातें हम लोग जानेंगे। साक्षात्कार समय ध्यान देने वाली छह बातें जानेंगे। पहला है पहली छाप या छवि। कक्ष में पूर्ण आत्मविश्वास के साथ प्रवेश करें। जहां आपकी साक्षात्कार हो रही होती है वहां पहली फास्ट इंप्रेशन के विषय में एक सामान्य कहावत है, पहली छाप अंतिम छाप है। इस घटना को देखते हुए आपके लिए यह जरूरी है कि आप साक्षात्कारकर्ताओं के दिमाग में अच्छा प्रभाव डालें। पहली छाप या उससे बाद के इंप्रेशन से साक्षात्कारकर्ताओं को आपके विषय में अपनी धारणा बनाने में मदद मिलती है। या धारणा आपके व्यक्तित्व की संपूर्णता के आधार पर बनाई जाती है, जो आपसे के द्वारा साक्षात्कार के कमरे में प्रवेश करने और शुरुआती कुछ मिनटों के भीतर साक्षात्कारों के साथ संवाद करने की तरीके में परिलक्षित होता है। दूसरा, शारीरिक हाव भाव शारीरिक भाषा मौखिक संचार का हिस्सा है। वास्तव में जब हम किसी से मौखिक रूप में संवाद करते तो हमारी शारीरिक भाषा हमारे शब्दों की तुलना में बहुत पहले बोलती है। साक्षात्कारताओं आपके व्यवहार को तत्क्षण नोटिस कर सकते हैं। यह सच है, आप अपने बोलने वाले शब्दों को अपने शारीरिक हाव भाव से और दमदार बना सकते हैं। तीसरा, शांत और विनम्र रहे और प्रश्न का जवाब देने में जल्दबाजी न करें। शांत और विनम्र रहना है और उसके प्रश्न को सुनना है और सुन के जवाब देना है। आपको साक्षात्कार प्रक्रिया के दौरान शांत और विनम्र बने रहना होगा। संभव है तो जवाब देते समय तथ्य दे। जहाँ तक कि अगर एक साक्षात्कारताओं द्वारा किसी भी प्रकार की अप्रिय स्थिति बनाए जाए जानबूझकर अपने धैर्य परीक्षण का आकलन करने हेतु, तब भी आप शांत के साथ, विनम्रता के साथ न छोड़ें। यदि आप अपने अहंकार को बचाने के लिए क्रोधित हो जाते हैं तो आपको बेहद भावुक व्यक्ति मान लिया जाएगा। यदि आप इस समय भी विनम्र बने रहे तो यह परिलक्षित होगा कि आप खुले और सुलझे दिमाग के व्यक्ति हैं और दूसरों के नज़रिए का सम्मान करते हैं और किसी भी अप्रिय स्थिति में आप अपने आपा नहीं खोते। चौथा साक्षात्कार के महत्वपूर्ण बिंदु है संचार कौशल्य। संचार कौशल आपके विचार व्यक्ति करने और दूसरों के विचार को धैर्यपूर्वक सुनने की क्षमता के रूप में माना जाता है। प्राय उम्मीदवार को बात करने या उत्तर देने हेतु उत्सुक पाया जाता है, लेकिन आपका जवाब तभी प्रसंज्ञ होगा जब आपका उचित रीति से जवाब दिया हो। आपसे जो पूछा गया है वह महत्वपूर्ण है, न कि आप जो जानते हैं। इसीलिए आप बरगलाने का प्रयास न करें। किसी प्रश्न का उत्तर न आने पर आत्मविश्वास के साथ स्पष्ट रूप से इसे स्वीकारें। पहले पूर्ण प्रश्न को सुने, उसके पश्चात अपनी बात रखें। प्रश्न के बीच में बोलने का प्रयास न करें। हाँ मैं हाँ भी नहीं मिलाना है। आपने तत्व भी साक्षात्कार के दौरान बताएँ, यानी कुछ भी बोलना नहीं है संचार कौशल में। पांचवा महत्वपूर्ण बिंदु है व्यवहारिक बुद्धि। किसी भी व्यक्ति के लिए सामान्य एवं आसपास का ज्ञान बहुत ही महत्वपूर्ण है। तात्पर्य यह है कि आप अपने परिवेश के बारे में सतर्क रहें, अपने आसपास घटित होने वाली महत्वपूर्ण जानकारी को ध्यान रखें। आप उस कुछ सीखें और अपने जीवन में उससे कुछ बदलाव लाएँ। आप इसे कैसे सीख सकते हैं और आप इसे कैसे लागू करने में सक्षम हैं। छठा, एक या दो प्रश्न के गलत जवाब से खराब नहीं होता है साक्षात्कार, अतः अंतिम इंप्रेशन भी अच्छा रखिए। सच, सच आपका साक्षात्कार आपके ज्ञान का नहीं बल्कि आपके आत्मविश्वास का होता है। अंतिम इंप्रेशन अच्छा बनाने के लिए यह अवश्य है कि आप थोड़ा अंतर के साथ पहले छवि बनाने वाली बातों को अपनाएँ। आमतौर पर साक्षात्कार पैनल के अध्यक्ष उम्मीदवार को ध्यान धन्यवाद कहकर साक्षात्कार खत्म करते हैं और शुभकामनाएँ भी झापित कर बंद कर देते हैं और उन्हें शुभकामनाएँ देते हैं। आप भी उसका प्रति उत्तर धन्यवाद झापन कर अवश्य दें। धन्यवाद सर कहें। ये थे साक्षात्कार के मुख्य नियम। साक्षात्कार पर आपको संपादकीय लिखित लिखित आएगा तो आप इसको लिख सकते हैं, यानी कि सफल साक्षात्कार के लिए क्या जरूरी है, इसके लिए आपको संपादकीय लेख लिखे तो इसमें आप लिख सकते हैं, या साक्षात्कार के लिए निबंध लिखे आए तो भी आप इसे लिख सकते हैं। यह साक्षात्कार से संबंधित महत्वपूर्ण लेख है जिसमें हम लोग साक्षात्कार के महत्वपूर्ण छह बिंदुओं पर चर्चा किए थे। जो पहला था पहली छाप या छवि, दूसरा था शारीरिक हाव भाव, तीसरा था शांत और विनम्र रहे और प्रश्न का जवाब देने में जल्दबाजी न करे, चौथा था संचार कौशल्य, पांचवा था व्यवहारिक बुद्धि, छठा था एक या दो प्रश्न के गलत जवाब से खराब नहीं होता साक्षात्कार, अतः अंतिम इंप्रेशन भी अच्छा रखे। तो ये थे साक्षात्कार के मुख्य बिंदुओं पर हमने चर्चा की, जो कि आपको आईए कोर हिंदी कोर में 2020 में पूछा गया प्रश्न है, जिसमें आपको प्रश्न संख्या आपको पूछा गया था यह पाँच नंबर वाला प्रश्न, जो कि आपको प्रश्न संख्या तीन में ये चार में आया था।